दोस्तों नमस्कार। देखिए, आप अगर windows 7 को चलाए होंगे तो सिंपल सी बात है, ये जो गैजेट्स का ऑप्शन है ये आप इसके बारे में जरूर जानते होंगे और इसे जरूर यूज किए होंगे। यहाँ पर देखिए, ये चीज हमारे windows 10 में आ चुका है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे कंप्यूटर में windows 10 इंस्टॉल है, लेकिन इसके बावजूद भी हमने यहाँ पर Gadgets Option को Add कर लिया। अगर आप windows 10 को ऐसे ही नॉर्मली इंस्टॉल करते हैं या windows 8 को इंस्टॉल करते हैं या फिर windows 11 को इंस्टॉल करते हैं तो यहाँ पर आपको गैजेट्स का ऑप्शन नहीं दिखेगा। और जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पर वही सब सारी चीजें आपको दिखाई देंगी जो windows 7 के अंदर होती है। और इस तरीके से आप कस्टमाइज करके और यहाँ से आप इसे उठा करके ड्रैग एंड ड्रॉप करके और यहाँ से आप ये जो गेम खेलने वाला सा, सारी चीजें हैं जिस तरीके से windows 7 के अंदर होता था वो सब सारी चीजें आप मैनेज कर सकते हैं। तो आज हम यही सीखने वाले हैं कि windows 10 के अंदर Gadgets Option को कैसे Add करते हैं। तो चलिए फिर शुरू कर लेते हैं। तो इसके लिए आपको अपने ब्राउजर पर आ जाना है और इसके सर्च बार में आपको windows gadgets लिख करके सर्च कर देना है। एंटर करिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सबसे टॉप वाली वेबसाइट दिख रही है, इसके ऊपर आप क्लिक करिए। अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल है। अगर आप इसे कुछ पढ़ना वगैरह चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं एक डाउनलोड का बटन दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कोने में एक फाइल डाउनलोड होने लगी है, सेटअप फाइल है। आप देख सकते हैं कि ये फाइल डाउनलोड हो रही है। फाइनली ये सेटअप डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए इसके ब्लू लाइन पर क्लिक करिए। यहाँ पर देखिए इस तरीके से विंडो ओपन हो जाएगा। रन पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर देखिए इंस्टॉल का ऑप्शन दिखेगा, इंस्टॉल पर क्लिक करिए। आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर देख सकते हैं कि ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं हो पाएगी, लेकिन इसमें आपको एक यस के लिए एक बटन आएगा, यस पर क्लिक कर दीजिए। आप देख सकते हैं थोड़ा सा वेट कीजिए और ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा। जब आपका सेटअप फाइनली कंप्लीट हो जाएगा तो इस तरीके से विंडो ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर देखिए फिनिश का एक बटन दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करिए। आपका फाइनली ये काम कंप्लीट हो चुका है, ब्राउजर का काम खत्म हो चुका है। और यहाँ पर देखिए इसे हम इसे, इसे क्लोज कर देते हैं। साइड में आप देख सकते हैं कि कुछ गैजेट्स के ऑप्शन आ चुके हैं। आप इसे चाहें तो फिलहाल के लिए अभी यहाँ से आप इसे हटा सकते हैं, बाद में इसे हम मैनेज करेंगे। इसके ऑप्शन पर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपको हाइड ऑल गैजेट्स का एक ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए। ये हट गया है। अब आप क्या करिए, यहाँ पर जैसे ही आप राइट क्लिक करेंगे तो जैसे windows 7 में आपको गैजेट्स का एक ऑप्शन दिखता था, इसी तरीके से windows 10 के अंदर भी आपको दिख जाएगा। यहाँ पर देखिए डिस्प्ले सेटिंग के जस्ट नीचे होता था ना, तो जैसे हम गैजेट्स के ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस तरीके से windows 7 के अंदर आता था उसी तरीके से यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारे गैजेट्स ऑप्शन दिख जाएंगे, जैसे ये घड़ी वाला है, कैलेंडर वाला है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं ये सीपीयू और रैम वाला है। ये चीज़ आपको याद आ रहा होगा अगर आप windows 7 use किए होंगे तो ये सब सारी चीज़ों के बारे में आप आसानी से जानते होंगे। और यहाँ पर बहुत ही सारी चीज़ें हैं जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। करीब यहाँ पर सात पेज है और सातों पेज में अगर आप देखेंगे तो इसमें आपके लायक बहुत सारी चीज़ें मिल जाएगी। जैसे कि यहाँ पर देखिए बैटरी का एक ऑप्शन है, तो यहाँ पर बैटरी के लिए भी है। यहाँ पर देखिए ये डिजिटल क्लॉक भी है। अगर आप यहाँ पर डिजिटल क्लॉक लगाना चाहें तो लगा सकते हैं अपने Desktop पर। यहाँ से आप इसका कस्टमाइजेशन कर सकते हैं, डिजाइन है, ऑप्शन है, इन्फो है। यहाँ से आप इसका कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। डिजाइन में आएंगे तो यहाँ से आप इसका ऑप्शन बहुत सारे हैं, इसे चेंज करेंगे। इसे जब आप एक्सपीरियंस करेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि इसके अंदर और क्या-क्या चीज़ें हैं, ये सब आप समझ जाएंगे। बाकी इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे। और इसी तरीके से चलिए एक चीज़ मैं आपको और दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हैं कैलेंडर वाला, इसके अंदर ऑप्शन दिया गया है। इसके ऊपर आप आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम windows 7 के जैसा ये सब कुछ दिखाई दे रहा है। इसके बाद फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एनालॉग वाला क्लॉक है। आप इसे इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करिए, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरीके से आ चुका है। इसके अंदर भी आप इसका टाइम वगैरह चेंज करना चाहें तो आप यहाँ से कर सकते हैं। बाकी इसके अंदर इसके अंदर ये जो घड़ी का जो, जो इसके अंदर स्टाइल है ये भी आप चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे आपको इस तरीके से स्टाइल दिख जाएंगे, वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसे जब आप इसे तो फ़िलहाल के लिए आप इसे जानते होंगे, क्योंकि अगर आप windows 7 use किए होंगे तो सिंपल सी बात है, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद फिर चलिए इसके अंदर हम और भी कुछ चीज़ें हैं उसे भी देख लेते हैं। जैसे कि ये वाला देख सकते हैं, ये वाला टाइमिंग काफ़ी बेहतरीन चीज़ है जो कि ये काफ़ी लंबा चौड़ा हो चुका है। तो इसके अंदर आप कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए इस जगह पर देखिए ये छिप चुका है, लेकिन यहाँ पर इस जगह पर माउस लेकर जाएंगे, इसके ऊपर आप क्लिक करिए तो इसका ऑप्शन खुल करके आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए ये सब सारी चीज़ें हैं जो कि आप चेंज कर सकते हैं और इसका जो ओपेसिटी है वो भी आप चेंज कर सकते हैं और टाइम फॉर्मेट है उसे भी आप चेंज कर सकते हैं। खैर इसे आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं और इसके बाद फिर ओके करिए और इसके बाद यहाँ पर आप इसे इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसे कहीं पर भी ले जा सकते हैं, जो कि आप देख सकते हैं। इसी तरीके से आप अपने यहाँ पर इस right Click Menu में आप Gadgets Option को यूज कर सकते हैं, Add कर सकते हैं।
तो इसी तरीके से आप windows 10 के ऊपर भी कर सकते हैं, windows 8 के ऊपर भी कर सकते हैं और windows 11 के ऊपर भी आप Gadgets Option को इंस्टॉल कर सकते हैं और उसे यूज कर सकते हैं और अपने Desktop पर बहुत सारे टाइप के गैजेट्स को लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपने किसी भी विंडोज में Gadgets Option को Add कर सकते हैं। बाकी video पसंद आया तो प्लीज़ आप एक लाइक करिए। इसी टाइप के कंटेंट में इंटरेस्टेड है तो चैनल को सब्सक्राइब करना कंसिडर करिएगा। अभी भी कोई समस्या है, कोई विचार है तो comment सेक्शन में जरूर लिखिए। चलते हैं, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट video में। जय हिंद, जय भारत।